स्टुडेंट्स आज पढ़ेंगे हम क्लास फॉर मैथ्स मेंटल मैथ्स असाइन्मेंट शीट 13 तो आपको इसमें यह है सब्ट्रैक्ट दफॉलाइंग नंबर्स विदाउट बॉराइंग ठीक है तो आपको बॉरा नहीं लेना है कैरी नहीं देना है सिधा आपको विदाउट करिंग सब्ट्रैक्ट करना है ठीक है तो आपका समें फर्स ट्श्ड प्लेइट वैली 1000 तक है उन सितर्न तहाँ थाउजंट तो हम बीचे से स्टार्ट करते हैं हमेशा तो फ़र में से 3 CE क्रिण तो 4 इसे 3 math क्लिग डायностью किटता है रीगा आपका वरा फिंगर मैं भी कर सकते हैं आफे notebook में लिख कर भी कर सकते हैं तो four में से one two three minus किया तो किता बचा आपका one five में से zero minus करेंगे मतलब zero means कुछ नहीं minus कि आपने तो five asities आज आएगा यहाँ पर five seven में से five minus करेंगे तो अब आप finger जैसे आप addition में क्या करते हैं fingers बढ़ाते हैं आप आपको finger fold करते रहना है तो seven में से five fingers four close कर देंगे one two three four five किता बचा आपका two seven में से five गया two eight में से four minus करना है तो eight में से four अब eight fingers पहले count कर देंगे तो three four close कर देंगे तो four आ जाएगा आपका ठीक है और आप notebook में भी कर सकते हैं जैसे one two three four five six seven eight वैसे one two three four तो किता बचा आपका four जैसे आपका second है seven में से two two seven में से two minus करेंगे किता आएगा आपका five ठीक है eight में से five ठीक है तो eight one two three four five six seven eight में से five one two three four five तो कितना है आपका 3 2 में से 0 means कुछ नहीं गया तो 2 बचेगा 3 में से 2 करना आपको सकता है 1, 2, 3 में से 1, 2 तो बचा 1 अब आपका 3 है 8 में से 6 minus करना आपका 8 में से 6 करोगे तो कितना है आपका 2 7 में से 2 करेंगे तो 5 2 में से 0 तो 2 4 में से 3 गया आपका बचाए 1 ठीक है ऐसी 4 थे आपका 7 में से 2 1 2 3 4 5 6 7 में से 2 गया तो 1 2 3 4 5 तो आएगा 5 ठीक है तो सभी आपको समस ऐसे करने है 8 में से 0 गया आपका तो कुछ नहीं गया मतलब 8 याएगा 6 में से 4 तो 6 और 6 और 1 2 3 4 तो कितना बचाए आपका 7 हो गया आपका देखे 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 तो 2 बचाए ना तो 7 में से 4 माइनस करेंगे कितना आपका आपका ऐसे ही 3 खितना आपका 6 में से 4 तो 6 में से 4 गया तो कितना आपका 2 7 में से 1 ठीक है तो subtract कर देना मतलब कम कर देना 7 में से 1 कम हो गया तो किता बचेगा 6 8 में से 6 कम हो गया तो किता बचेगा 6 2 है ना 6, 7, 8, 2 3 में से 1 गया तो किता आ गया 2 7 में से 2 माइनस कर देंगे किता आ गया 5 या फिर आप कैसे कर सकते हैं दिखे जो number आपको minus करना है जिसे 7 में से 2 minus करना है तो 2 को हम नहीं गिरेंगे और 2 से count कर देंगे 7 तक तो count करेंगे 2, 3, 4, 5, 6, 7 इतना है आपका 5 तो ऐसे भी कर सकते हैं पी आपका fill in the blanks करना आपको ठीक है हमने किया है addition वाली सब cases में भी किया हमने तो अब ऐसा number जिस में से हम 1 minus करेंगे तो 4 आ जाएगा ठीक है तो ऐसा गौन सा number है ठीक है तो यहाँ पर देखेंगे 5 है ना 5 में से 1 minus करेंगे तो गिता आ जाएगा आपका 4 students यहाँ पर फास देखेंगे आपका 5 में से कितना minus करेंगे कि 4 हो जाएगा 5 4 के बाद क्या आता है आपका 5 आता है ठीक है तो एक number बाद ही आता है ना तो 5 में से क्या minus करेंगे 1 तो 1 minus करेंगे तो 4 आ जाएगा आपका ठीक है तो अब इस में कि कि कितना माइनुस करेंगे हम कि हमारा six रड़ चाहे है थो यहां पर 0 कैसे नंबर हो गया है न हो यहां और टो six में से हम six माइनस करेंगे तो आपका zero बटो six minus six zero सेवन जह मैं से टू मा इस करेंगे किता तरी आपका five आना four में से three माइनस करेंगे one आपका second ठीक है तो आपको यहां देगे उपर box दिया गया है सबसे उपर फिर 1 और नीचे 4 तो कौन से number में से 1 minus होगा कि 4 आ जाए ठीक है तो एक बड़ा number लेना है हमें मतलब है ना तो 4 में 1 add कर देंगे 5 तो 5 में से आपका 1 जाएगा तो 4 आ जाएगा आपको आना यह आपका 7 फिर आपका box है फिर नीचे 4 तो 7 में से कितना number minus करेंगे कि आपका 4 आ जाए तो 4 से आप counting कर देंगे 7 तक 4, 5, 6, 7 तो कितना number आएगा यहाँ पर 3 number आएगा ठीक है और फिर आपका 6 उपर क्या box है आपका यह box है आपका नीचे 2 है और यहाँ पर 4 है ठीक है कौन से number में से हम 2 minus करेंगे कि 4 आ जाए ठीक है तो 4 में हम यह 2 add कर देंगे 4, 5, 6 तो यहाँ पर 6 आ गया और 6 में से 2 गया तो कितना आगया आपका 4 है ना तैसी 8 में से 4 8 में से 4 minus क्या minus करेंगे कि 4 आ ठीक है 8 में से 4 minus करना है आपको तो 8 में से 4 minus क्या कितना आगया आपका यहाँ पर 4 ठीक है तो without carrying वाले में देखी क्या करेंगे जैसे कि अगर हमें सबसे उपर वाले यह digit निकालनी है ठीक है तो यह without carrying वाले case में करेंगे सिर्फ हम ठीक है carrying वाले में ऐसा नहीं होगा ठीक है तो जैसे 4 और 1 है नीचे तो इनको क्या कर देंगे हम add कर देंगे और उपर वाला number हमारा आ जाएगा ठीक है और अगर हमें यह वाला number निकालना है इसके बीच वाली term का number निकालना है तो जो सबसे उपर वाली हमारी row है और नीचे answer वाली row है इसमें से यह minus कर देंगे तो आपका यह middle वाले आपके boxes आजाएगे और अगर आपको यह नीचे वाला निकालना है box तो आपको directly क्या करना है वो तो हमें पता ही होगा फिर ओपर number दिये गए हमें और minus करना होगा इसके तो ऐसे करना है तो आपको subtract करना है और verify करना है तो numbers दिये गए इनको subtract करना है तो first आपका 34,571 and 21,450 तो पहले बड़ा number लिखेंगे फिर छोटा number तो पहले 34,571 और फिर उसके नीचे ही जो जुसके place पर है होई पर लिखना है 21,450 तो 1 में से 0 गया मतलब कुछ भी minus नहीं हाँ तो number as it is आएगा 1 7 में से 5 minus किया हमने तो किता हैगा count 5 minus करेंगे तो 5,6,7 किता बच्चा 2 5 में से 4 minus किता है हमारा 1 4 में से 1 minus किया 3 3 में से 2 minus किया 1 तो आपको पता है कैसे गड़ना है minus आपने छोटी class में भी किया है साइकिन है 95,184 minus 53,063 तो 95,184 में से 53,063 तो पहले बड़ा number फिल छोटा तो 95,184 पहले लिखेंगे तो 4 में से 3 आप minus करेंगे हिता हैगा 1 तो 1,2,3,4,1 minus किया कितना बचा आप 3 ऐसे ही 8 में से 6 minus करेंगे आप का आईगा 2 1,2,3,4,5,6,6,7,8 तो 2 minus करेंगे 1,2, कितना बचेगा 1,2,3,4,5,6 तो यहाँ पर देखेंगे आप 8 जैसे किया आपका 8 है 1,2,3,4,5,6,7,8 में से 6 minus करेंगे 1,2,3,4,5,6 तो आपका 2 बचा तो 2 लिग देंगे आप 1 में से 0 और लग कुछ नहीं गया तो 1 एज़टी ज़ा जाएगा नीचे यहाँ पर 5 में से 3 तो 1,2,3,4,5 और 1,2,3 तो 2 आजाएगा आपका ऐसे 9 में से 5 कितना आएगा आपका 4 Students, आपकी assignment sheet 13 complete हो चुके है Thank you